हलो दोस्तों मैं हूँ भग्यश्री अपका माई कीचन फुट में स्वागते आज हम स्ट्रॉबेरी जूस बनाने वाले हैं स्ट्रॉबेरी खाने में बहुती ट्रेस्टी होती है और ये हमारे स्वास्त के लिए भी बहुती लापकारी होती है और इसमें बहुत सर्विटामीन स्ट्रॉबेरी खाने से हमारा वजन भी कम होता है और इसमें कैंसर और ब्लड शुगर नियंत्रित करने में भी मदद करती है और हमारे दिल की रक्षा भी करती है और ये हमारे हड़िया, बाल, दातों को मजबूत भी बनाती है और आखों की शमता भी बढ़ाती है स्ट्रॉबेरी में एंटी अक्सिडेंट पाया जाता है ये हमारे उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को भी धीमी कर देती है तो हम जवा और उंदर दिखते है तो इतने सारे स्ट्रॉबेरी खाने से होते है अभी समर सीजन भी है और बादजर में बहुत ही फ्रेश स्ट्रॉबेरी अभी मिलने लगी है तो चलो आज हम स्ट्रॉबेरी का जूस बनाते है और नेक्स्ट वीडियो में हम स्ट्रॉबेरी चाम भी बनाएंगे तो चलो ये स्ट्रॉबेर कि हम सबसे पहले पर पत्तो Doesn Elton उसको हम हटा देंगे इस तरह से हम नाइब की मदद से इनको क्लीन कर लेते हैं कि और फिर क्लीन करने के बाद हम इनको पानी से अच्ची से वाष कर लेते हैं और वाष करने के बाद हम इस तरह से उनको कट कर लेते हैं हम इनको रफली कट करते हैं और कट करने के बाद हम इस तरह से इनको जूसर जार में लेंगे और इसमें हम निम्बू का रस डालेंगे और तीन से चार चमच हम यहाँ पर शक्कर का यूज करेंगे, आप अपने टेस्ट के अनुसा शक्कर का यूज कम जादा कर सकते हैं, और फिर इसमें हम चुटके बन नमक भी डालेंगे, इससे अच्चा टेस्ट आता है, फिर इसमें हम थोड़ा सा थंडा पाने डालकर इनको मिक्से में पीस लेते हैं, आप यहाँ पर बर्प का यूज भी कर सकते हैं, और इस तरह से हमने पीस लिया है, अब हम इनको चान लेते हैं, और इस तरह से चानने के बाद हम ग्लास में इसको पोर करेंगे, और ग्लास को हम स्ट्रॉबरी से डेकरेट करेंगे, यह हमारा और इसी तरिके से स्ट्रावरी बनता है और इतने सारे फाईदे श्ट्रावरी खाने से होदे है तो आप भी जूस और जाम मिलक शेक्स मनार कर इनको यूज करें और इस रेकिक को लाइक और शेयर करना था बूले हमाराalgia ज्ट्रावरी में बन सुआध कर रही है झाल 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 झाल